स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, अब हमें जानना है ये Cold War एक्चुअली में थी क्या, उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये शुरू क्यों हुई थी। इसको आपको बताने के लिए मेरे को आपको मैप में ले जाना पड़ेगा। चलिए चलते हैं। तो दोस्तों, ये रहा मैप। हम सभी को पता है पहला विश्व युद्ध 1914 से 1918 में हुआ था। और वो हुआ क्यों था? एक देश था, ये रहा ऑस्ट्रिया, इसके एक वो थे राजा, और इसी के साइड में एक देश था बेलग्रेड, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ पर गुलामी चल रही थी। जो बेलग्रेड है वो अपने आज़ादी की लड़ाई लड़ रहा था। तो वहीं का एक संगठन था, आतंकवादी संगठन, उसने ऑस्ट्रेलिया के जो किंग थे, जो राजा थे, उसको मार दिया। ले, उसने सिर्फ राजा को ही नहीं मारा, उसने पूरी जनता के एक नेतृत्व को मार दिया। वहां पे भड़क गई पूरी लड़ाई। ऑस्ट्रेलिया इन सब ने मिलिट्री अलायंस बनाई, ब्रिटेन ये सब, ब्रिटेन के साथ पहले मतलब ब्रिटेन की कॉलोनी भारत में थी, तो भारत भी इनके साथ ये सब ये मिलके जाके मार दिया इसको, बेलग्रेड को। ऐसे पूरा विश्व युद्ध ये जो है चालू हो गया। विश्व युद्ध का मतलब है एक या दो देश नहीं लड़ना, पूरा जो है विश्व लड़ना। अब जैसे कि आपके परिवार में दो भाइयों की लड़ाई हो गई और लड़ाई करके वो चुप हो जाते हैं, ऐसे नहीं। लेकिन अगर आपके गांव में लड़ाई हो रही है और एक की हुई दूसरे से, और उसके पिछले वाले की जात वाले सब आ गए, उसके जात वाले सब आ गए, ये होगा महाविश्व युद्ध। इसे कहते हैं वर्ल्ड वॉर, जब उसके पीछे सपोर्ट करने पूरे अलायंस आ जाते हैं। ऐसे ये अलायंस आ गए पहले वर्ल्ड वॉर में, ऐसे वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हो गई। और दूसरी वर्ल्ड वॉर में क्या हुआ, दूसरी वर्ल्ड वॉर में दो अलायंस बन गई थी। पहली थी बफ्स, दूसरी थी जिक्स। बफ जिक, बफ जिक, बफ जिक, बफ जिक। बफ को कहा जाता था अलाइड, अलाइड, और जिक्स को कहा जाता था Axis, allied Axis, allied Axis. तो बफ्स में कौन कौन थे? बफ्स में था ब्रिटेन, ठीक है, ब्रिटेन हो गया भाई साहब, यू हो गया, यू से यूएस से हो गया, ये यूएस से, एफ से फ्रांस हो गया, ये हो गया फ्रांस, एस से सोवियत यूनियन हो गया। इतने बड़े बड़े देश एक अलायंस में। दूसरे में थे जिक्स, जिक्स से जापान हो गया, आई से इटली हो गया, देख रहे हो यूरोप का सबसे बढ़िया देश इटली, जी से जर्मनी हो गया। इन तीनों देश थे एक साथ और बाकी इसके सामने इतने सारे देश। तो क्या हुआ, जर्मनी ने जाके एक वो सौदा करा था यूएसएसआर से कि मैं पोलैंड पे अटैक करूंगा, मेरे पास खाने को अनाज नहीं है, तो पोलैंड पे अटैक करके मैं पोलैंड तुम्हें दे दूंगा, तुम मुझे बदले में नाज दे देना। उसने कहा ठीक है भाई डन, हमें क्या चाहिए, हमें तो यूएसएसआर तो अपनी टेरिटरी बढ़ा रहा था। उसने कहा डन, इसने मारा पोलैंड को, धो दिया और जाके यूएसएसआर से अनाज लिया 10-15 साल का एक साथ इकट्ठा करके। और बाद में जब यूएसएसआर यहाँ पर अपना कब्जे जमाने आया पोलैंड पे, तो इसने भी धो दिया।
पोलैंड इसको भी धो दिया यूएसएसआर को, वहां गलती हुई। सुभाष चंद्र बोस ने हिटलर को समझाया भी था, तू भैया गलत कर रहा है, यूएसएसआर पे अटैक मत कर, बड़ा देश है। लेकिन उसने अटैक करा क्योंकि जर्मनी को तो बहादुर बनना था, अटैक करा। और फिर इसने यूएसएसआर ने ठंडियों के समय में पहले तो पीछे चला गया, फिर ठंडियों के समय का इंतजार करके फिर दबा के जो जर्मनी को धोया, पीछे से ब्रिटेन ने जो धोया, नीचे से इसने जो फ्रांस ने जो धोया, भाई इतना बुरा धोया। और उसके बाद फ्रांस जापान भी इसके साथ आने की कोशिश करा, जापान उठा यहाँ से, जापान ने मार दिया यहाँ पे जाके बम अमेरिका में। और जब अमेरिका में बम मारा, यहाँ पे मारा था एक आइलैंड है पेल पेल करके, उस आइलैंड पे मारा बम। और जब बम मारा, अमेरिका कहा तूने क्या करा है, मैं तेरी और मेरी क्या, तूने क्या कर दिया है? उसने कहा भैया तुझे कीमत चुकानी पड़ेगी, अमेरिका ने कहा। और जापान तो बड़ा देश था, उसने कहा चुका देंगे, मारो मिसाइल ही तो मारोगे। उसने बना लिया परमाणु बम, दबा के परमाणु बम मार दिया। यहाँ पे मारा पहला हिरोशिमा, दूसरा मारा नागासाकी, छः नौ अगस्त को, लिटिल बॉय और फैटमैन, बारह किलो पंद्रह किलो टन का। और तीसरा और मार रहा था बारह अगस्त को, कह रहा था सरेंडर करो वरना मारेंगे, सरेंडर कर दिया उसने। ऐसे ये जाके इन्होंने जो है अटैक कर दिया, दूसरा विश्व युद्ध हुआ। और जब यहाँ पर अटैक हुआ था एटम का तो विश्व युद्ध खत्म हो गया था। ऐसे ही जो है ये जापान में हुआ। लेकिन इसको दो नज़रिए से देखा जाता है हमारी बुक में। एक वो जो कि जापान का समर्थन करते हैं, कहते हैं कि अमेरिका को ऐसा नहीं मारना चाहिए था क्योंकि यूएसएसआर ने अपना यहाँ पर अपनी आर्मी घुसा दी थी, यहाँ पर उसका कब्जा हो गया था। पहले जापान पहले से ही सरेंडर करने वाला था, भले उसने दबा के यहाँ पे एटम बम मार दिया। तो कुछ लोग कहते हैं जब जापान सरेंडर करने ही वाला था यहाँ पे तो तूने बम क्यों मारा, इतनी जान मान की हानि हुई। दूसरी चीज़ ये कहते हैं कि यार जापान अमेरिका ने बिल्कुल सही करा, अमेरिका पे कोई अटैक करेगा तो अटैक नहीं करेगा क्या, वर्ल्ड वॉर चल रहा है, और उसको जल्दी से विश्व युद्ध को ख़त्म करने के लिए ऐसा अमेरिका ने करा। दो तरीके। तो दोस्तों जैसे ही दूसरा विश्व युद्ध खत्म हुआ तो तुरंत एक अलग तरीके की लड़ाई चल गई। देखो दुनिया में दो तरीके की लड़ाई है, एक हॉट एक कोल्ड। हॉट में मतलब गर्मी, तुरंत जाके मार दो उसको हथियारों से। दूसरी कोल्ड, कोल्ड में मतलब ठंड ठंडा लेकिन अंदर से गर्मी, है ना। अब जैसे कि दूसरे विश्व युद्ध में सारे देश जो है लड़ चुके थे और जाके ये दो ही देश बचे थे पावरफुल। जर्मनी खत्म हो गया, जापान खत्म हो गया, और कौन बचा था पावरफुल, ये बचे। और ये दोनों एक दूसरे से डायरेक्ट भी नहीं लड़ सकते थे। क्यों यार, जब दोनों आपस में हाथी लड़ेंगे तो चोट दोनों को बहुत ज़्यादा आएगी। ये दोनों हाथी थे, ये छोटा होता ये इसे मारता खत्म करता, ये छोटा होता ये इसे मारता खत्म करता, ऐसे नहीं कर सकते थे। और इनकी एक्चुअली में लड़ाई क्या थी, एक दूसरे के देश और लोगों से लड़ाई नहीं थी, विचारधारा से। और कोई भी लड़ाई होती है वो विचारधारा से ही होती है। यूएसए कहता था भैया हम तो प्राइवेट को सपोर्ट करेंगे, हमारे देश में प्राइवेट कंपनियां आओ, व्यापार करो, हमारे देश में लोकतंत्र रहेगा, हमारे जननेता जन सामान्य से चुन के आएंगे, बोलने की आज़ादी रहेगी। यूएसए कहते थे अच्छा हमारे में तो कम्युनिज्म सरकार रहेगी, एक ही पार्टी जो है वहां पर अपनी सरकार बनाएगी, उसी से उसका नेता चुन के आएगा, हम समाजवादी रहेंगे, अच्छे देश रहेंगे, हमारे यहाँ प्राइवेट की कोई जगह नहीं है, सरकार भी हम, कंपनी भी हम। ऐसे इनकी विचारधारा। अब इन दोनों में लड़ाई हो तो कैसे हो, आपस में लड़ नहीं सकते डायरेक्ट, तो इन्होंने तरीका चुना, हम जो है राजनीतिक तरीके से दिमाग से लड़ेंगे, हम एक दूसरे को घेरेंगे, तू आगे मैं पीछे, मैं आगे तू पीछे। ऐसे इन दोनों ने एक दूसरे को घेरा और एक दूसरे को पिछाड़ने की कोशिश करी। ऐसे इन दोनों की जो है Cold War के सीरीज में इनकी लड़ाई होनी शुरू हुई। आगे जाके हम पढ़ेंगे क्या हुआ था क्यूबा में, कैसे ये दोनों आमने सामने आ गए थे, बस एक गलती और जाके न्यूक्लियर अटैक हो जाता। आगे हम पढ़ेंगे, जब तक के लिए जय हिंद।